कमाऊं मैं, उड़ाए तू।
देखो ईशा, दो महीने में हमारी शादी है। अब छोड़ो ना ये जॉब का चक्कर। वैसे भी मैं शादी के बाद तुम्हें जॉब करने की परमिशन नहीं दूंगा। कंपनी की तरफ से मुझे अच्छा पैकेज मिल रहा है। आखिर क्या ज़रूरत है तुम्हें ये छोटी सी सैलरी के लिए पूरा दिन दिमाग खपाने की?
विकी, आपको बहुत अच्छी सैलरी मिलती है, इस बात की मुझे खुशी है, लेकिन प्लीज़ इस तरह मेरी जॉब को डिसरिस्पेक्ट तो मत करो। माना कि मुझे आपकी जितनी लाखों में सैलरी नहीं मिलती, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ अपनी जॉब के साथ। और सबसे बड़ी बात, मुझे अच्छा लगता है इंडिपेंडेंट होना।
अरे यार एक बात बताओ, बंदा कमाता क्यों है? फैमिली के लिए ना। और जो मैं कमा रहा हूँ हम दोनों के लिए ही तो है। देखो मैंने हमेशा यही चाहा है कि जब मैं घर पहुंचूं तो मेरी पत्नी घर पर रहकर मेरा इंतजार करे, मेरे लिए चाय बनाए, प्यार से मुझे डिनर बनाकर खिलाए। अब तुम सोच लो, तुम्हारे लिए हमारा रिश्ता ज्यादा जरूरी है या तुम्हारा कमाना?
विकी, ये क्या हो गया है? अरे तुम तो पढ़े लिखे लड़के हो, फिर भी ऐसी बातें कर रहे हो।
देखो ईशा, मैं नौकरों के भरोसे अपना जीवन नहीं चलाने वाला। मुझे जो कहना था मैंने कह दिया है, अब तुम सोच लो।
विकी और ईशा की अरेंज मैरिज हो रही थी। घर वालों की रजामंदी से उनका रिश्ता पक्का हुआ और सगाई के बाद दोनों फोन पर एक दूसरे से बातें करने लगे। दो लाख रुपए महीने की सैलरी पाने वाले पढ़े लिखे हैंडसम लड़के विकी को ईशा जितना करीब से जानती जा रही थी, उसकी सोच उसे और हैरान कर रही थी। ये विकी को मैंने जैसा सोचा था, ये तो बिल्कुल उसके उलट ही बिहेव कर रहा है। क्या करूं? अगर मैंने कहा कि मैं जॉब नहीं छोड़ूंगी तो ये नाराज़ हो जाएंगे। सगाई हो चुकी है, शादी के कार्ड छप गए हैं। अगर इस समय रिश्ता टूटा तो परिवार की बहुत बदनामी होगी और सब रिश्ता टूटने का जिम्मेदार मुझे ही ठहराएंगे। अगले दिन शाम को, विकी, आज तुमने फोन नहीं किया?
मैंने तुम्हें कल कुछ समझाया था, पहले ये बताओ तुम्हें समझ में आया कि नहीं?
हाँ बाबा, हाँ समझ में आ गया। मैं छोड़ दूंगी जॉब। अब तो खुश हो ना?
देखो ईशा, अब शादी में कुछ ही समय बचा है। मैं चाहता हूँ ये समय तुम अपने लिए इस्तेमाल करो, शॉपिंग करो, शादी की तैयारियां करो, हमारे बारे में सोचो ना, ना कि अपने उस फालतू जॉब के चक्कर में खप कर दिन खराब करो।
हम्म, ठीक कहते हो तुम। मैं आज ही रिजाइन कर दूंगी। तुम्हारी खुशी मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
अरे यार, वो तो जॉब छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं थी। जब मैंने रिश्ता तोड़ने की धमकी दी तब जाकर तैयार हुई।
अरे भाई, ये लड़कियां नौकरी करने लगती है ना तो इनके नखरे सातवें आसमान पर पहुंच जाते हैं। अब तू सोच कर देख, ईशा ने जॉब छोड़ दी तो शादी के बाद वो फाइनेंशियली पूरी तरह से तुझ पर डिपेंडेंट हो गई। कम से कम बीवी का कंट्रोल तो तेरे हाथ में रहेगा। वो कब कहाँ क्या खर्च करती है तुझे तो पता रहेगा। मेरी बीवी को देख ले, जितना कमाती है सब अपने ऊपर उड़ा देती है। ऊपर से तेवर सहो, मैं नौकरी करती हूँ तब तो मैं तुम्हारे बराबर हो गई। अरे घर के किसी भी काम में कोई इंटरेस्ट नहीं है उसे।
भाई पता नहीं किसने ये औरत आदमी की बराबरी का नारा दिया है। औरत आदमी के बराबर हो जाएगी तो बच्चे क्या हम पालेंगे?
अपने दोस्त की बातों में आकर विकी ने ईशा को नौकरी छोड़ने पर मजबूर कर दिया था। धीरे धीरे समय बीतता है, विकी और ईशा की शादी हो जाती है। शादी के कुछ दिन बाद। सुनिए ना, मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है।
अच्छा, क्या बात है, बताओ कितने पैसे चाहिए तुम्हें और क्यों?
मुझे अपने लिए कुछ लेना था।
अरे भाई वही तो मैं पूछ रहा हूँ, क्या लेना है, ठीक से बताओ।
बताए बिना आप पैसे नहीं दे सकते क्या?
देखो ईशा, पैसे कोई पेड़ पर नहीं लगते कि तुमने फरमाइश की और मैंने तोड़कर तुम्हारे सामने नोट बिछा दिए। अरे भाई क्या चाहिए, क्यों चाहिए, वाकई लेने की जरूरत है या नहीं, ये सब देखने की जिम्मेदारी भी तो मेरी ही है ना।
आप मुझे पैसों के लिए ताना मार रहे हैं। मैं क्या आपको फिजूल खर्च करने वाली लड़की दिखाई देती हूँ?
अरे नहीं बाबा, सीधी सी बात है। देखो सीधा जवाब दे दो, क्या लेना है?
शादी के समय मैं बस हैवी साड़ी ही लेकर आई हूँ। अब मुझसे रोज़ रोज़ घर में साड़ी नहीं पहनी जाती। मुझे अपने लिए थोड़े सूट लेना है। सूट कंफर्टेबल रहते हैं, काम भी आसानी से हो जाता है।
अरे भाई तो ये ज्ञान की बातें तुम्हें पहले पता नहीं थी क्या? शादी में सूट लेकर क्यों नहीं आई? अभी शादी में कितनी शॉपिंग की है और अब फिर से तुम्हें शॉपिंग करनी है।
अरे तब लगता था कि साड़ी पहनने में बहुत मज़ा आएगा, नए नए स्टाइल की ब्लाउज कैरी करूंगी, लेकिन अब मेरी हिम्मत जवाब दे गई है।
अच्छा ठीक है ठीक है, मैं शाम को लेता आऊंगा।
विकी, मेरे लिए सूट आप कैसे लेकर आओगे? मैं अपनी पसंद के ही कपड़े पहनना पसंद करती हूँ। आप मुझे पैसे दे दो, मैं ले आऊंगी। ईशा की बात का जवाब दिए बगैर विकी वहां से चला जाता है। शाम के समय विकी ईशा के लिए दो सूट लेकर घर आता है।
ये देखो मैं क्या ले आया तुम्हारे लिए सूट, अब तो खुश?
विकी, ये तो बहुत ही डोमिनेटिंग बिहेवियर हुआ ना। तुमने मुझसे मेरी चॉइस तक पूछनी जरूरी नहीं समझी और खुद लाकर ये सूट यहाँ रख दिया। मैंने अपने लिए पहले ही ऑनलाइन सूट पसंद कर लिए थे, आपसे बस पैसे मांगे थे। और मैं रेडीमेड सूट पहनती हूँ, ये कपड़ा लेकर सिलाने वाले सूट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है।
अरे बेटा, जैसा उसे पसंद हो वैसा उसे ले लेने देना। तू क्यों बिना बात में अपने नाक बीच में घुसा रहा है? तू पैसे दे दे और अपनी जान छुड़ा। अरे मम्मा, आप इसकी साइड लेना बंद कर दो, पैसे थोड़ी समझदारी से खर्च करने पड़ते हैं।
ईशा को विकी का बार बार पैसों के लिए उसे ताने देना बहुत तकलीफ दे रहा था। विकी, शादी से पहले तो आप कहते थे कि मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं, इसलिए तुम नौकरी छोड़ दो। और अब जब मैं नौकरी छोड़कर आपके ऊपर पूरी तरह से डिपेंड हो गई हूँ तो आप हर बात के लिए मुझे पैसों का ताना दे रहे हैं। अरे ऐसा क्या मांग लिया मैंने? अब मुझे ज़रूरत है तो क्या मैं अपने लिए दो सूट भी नहीं खरीद सकती? और बात सिर्फ सूट की नहीं है, मेरी कोई अपनी ज़रूरतें भी तो हो सकती है। क्या मैं एक एक पैसा आपसे पूछ कर खर्च करूंगी?
मैंने तुम्हें खरीदने से मना कब किया? तुमने सूट खरीदने की इच्छा जताई तो तुम्हें लाकर दिए ना मैंने, फिर इसमें इतना मुंह बनाने वाली कौन सी बात हो गई?
विकी कुछ भी सुनना या समझना नहीं चाहता था। कुछ दिन बाद,
मैडम पार्सल है आपका, कैश ऑन डिलीवरी, लाइए तीन सौ पैंसठ रुपये दीजिए।
लेकिन मैंने तो कोई सामान नहीं मंगवाया।
मैडम विकी शर्मा के नाम से पार्सल है, वो यहीं रहता है ना?
माँ जी कोई पार्सल आया है, उसे तीन सौ पैंसठ रुपये देने हैं, मेरे पास तो पैसे नहीं है, अब मैं क्या करूं?
अरे तू परेशान मत हो बेटा, रुक जा, मेरे पास कुछ पैसे हैं, मैं तुझे देती हूँ।
ईशा अपनी सास से लेकर पैसे पार्सल वाले को देती है और पार्सल लेकर घर के अंदर आ जाती है। आज मुझे इतनी शर्मिंदगी का एहसास हो रहा है ना माँ जी, क्या बताऊं आपको। क्या फायदा है विकी का हर महीने लाखों रुपए कमाने का, अगर उसकी पत्नी को सौ दो सौ के लिए भी किसी का मुंह देखना पड़े। क्या मेरी हैसियत अपने पास हजार पाँच सौ रुपए रखने की भी नहीं है?
तेरी बात बिल्कुल सही है बेटा, और तेरा दर्द मैं बहुत अच्छी तरह समझती हूँ। ऐसा लग रहा है कि इतिहास खुद को दोहरा रहा है। विकी के पिताजी भी बिल्कुल ऐसे ही थे। मेरा पूरा जीवन बीत गया, लेकिन उन्होंने तनख्वाह तो क्या, कभी जेब खर्च के नाम पर चंद रुपए भी लाकर मेरे हाथ में नहीं रखे। अपनी छोटी सी छोटी ज़रूरत के लिए भी मैं हमेशा उनके आगे हाथ पसारती रही। कभी अपने मन का कुछ करने का मन होता तो याद आता, मेरे पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं है। और विकी के पापा से कहने का मतलब होता कि पहले दस तरह के सवालों के जवाब दो, तब जाकर अपने लिए कुछ खरीदो। क्या चाहिए, क्यों चाहिए, ऐसा नहीं तो वैसा क्यों, इतने सवाल होते कि उनका जवाब देने के बजाय मुझे कुछ ना खरीदना ज़्यादा आसान लगता। धीरे धीरे विकी बड़ा होने लगा। जब मोहल्ले में कोई फल या खिलौने बेचने वाला आता तो विकी जिद करता कि मैं उसे भी लेकर दूं। उसके साथ के बच्चे दौड़ कर जाते और अपनी माँ से पैसे लेकर अपनी पसंद की चीज़ खरीद कर खाते, और मैं लाचार सी बस देखती रहती। एक दिन विकी ने मुझसे आकर कहा,
माँ पैसा क्यों करती है? सबकी मम्मी पर्स टांग कर घूमती है और अपने बच्चों को जो चाहे दिला देती है, और एक आप हो कि हमेशा पापा से ही पैसे मांगती रहती हो।
उस दिन पहली बार मैंने अपने सोलह साल के बेटे को सच बताया।
आप चिंता मत करो माँ, जब मैं कमाने लगूंगा तो आपको लाकर पैसे दिया करूंगा, फिर उन पैसों से आप जो चाहे खरीदना, कोई आपसे सवाल जवाब नहीं करेगा।
उस दिन मुझे लगा कि मैंने अपने बेटे को अच्छे संस्कारों के साथ बड़ा किया है। विकी बड़ा होगा तो मुझे समझेगा। बड़े होने के बाद विकी ने अपने अच्छे बेटे होने का पूरा फर्ज निभाया और उसकी नौकरी लगने के बाद वो हर महीने मुझे कुछ रुपए देने लगा। रुपया मुझे देने के बाद उसने कभी पलट कर पूछा भी नहीं कि मैं उन रुपयों का क्या करती हूँ।
विकी के पापा अपनी अनंत यात्रा पर निकल गए, लेकिन कभी मुझे वो सम्मान ना दे सके जो मैंने उनसे चाहा था। लेकिन अपने विकी के सोच पर मुझे सदा गर्व होता कि कम से कम मेरा बेटा अपने पिता की तरह नहीं बनेगा। अगर वो अपनी माँ की तकलीफ समझ रहा है तो कल को पत्नी की भी समझेगा। लेकिन आज तेरी बात सुनकर मुझे अपने बीते हुए एक एक दिन याद आ गए। आज इसने साबित कर दिया कि ये अपने पिता की ही संतान है। माँ के लिए चाहे इसके भाव अलग हो, लेकिन पत्नी को सही मान सम्मान दे पाना इसके खून में ही नहीं है।
तो क्या मुझे भी सारी जिंदगी पाई पाई के लिए इनके आगे ऐसे ही हाथ फैलाना होगा? आप एक बार उन्हें समझा कर देखिए ना माँ जी, हो सकता है उन्हें अपनी गलती का एहसास हो जाए। विकी की माँ मंजू अपने बेटे को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन विकी के दिमाग पर तो उसके दोस्तों की बातों ने ऐसा असर किया हुआ था कि उसे माँ की कहीं कोई बात समझ में ही नहीं आ रही थी।
ईशा बेटा, ऐसा लगता है कि विक्की के अकल पर तो पत्थर पड़ गए हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करूं। तो ऐसा कर, अब से कुछ पैसे तू मुझसे ले लिया कर, तुझे रोज रोज विक्की के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
लेकिन मम्मी जी, आप पैसे कहाँ से लाएंगी?
बेटा तुझे बताया ना मैंने, विक्की हर महीने मुझे कुछ पैसे देता है। बुढ़ापे में मुझे तो पैसों की कोई खास ज़रूरत रहती नहीं, इसलिए अब से वो पैसे मैं तुझे दे दिया करूंगी। मुझसे ज़्यादा तुझे उन पैसों की ज़रूरत है।
ईशा बार बार मना करती है, लेकिन फिर भी उसकी सास ज़बरदस्ती हर महीने कुछ पैसे उसे देने लगती है। हर महीने जेब खर्च मिलने पर ईशा को भी अब थोड़ा खुलापन महसूस होने लगा था। एक दिन मंजू अपनी बहू ईशा को जेब खर्च के पैसे दे रही थी कि तभी विकी उसे देख लेता है। मम्मी, ये क्या कर रही हैं आप? ईशा को पैसे क्यों दे रही है?
अरे मैं अपने पैसों का जो चाहे करूं, मेरी मर्जी।
ओह, तो ये बात है। मेरी मर्जी के बगैर ईशा को पैसे देकर आपने ठीक नहीं किया मम्मा। अगर आपको पैसों की जरूरत नहीं है तो ठीक है, अगले महीने से मैं आपको पैसे देना बंद कर दूंगा, लेकिन इस घर में होगा वही जैसा मैं चाहूंगा। मैंने आपको मना किया था ना माँ जी कि आप मुझे रुपए मत दीजिए। देखा आपने, मेरी वजह से उन्होंने आज आपसे इस तरह की बात की है।
नहीं बेटा, तुम्हारे कारण नहीं, ये सब कुछ मेरे कारण हो रहा है। शायद मेरी परवरिश में कुछ कमी रह गई है जो मेरा बेटा आज मेरी बहू के साथ इस तरह से व्यवहार कर रहा है। अब सहने का समय नहीं है बेटा, अब हमें इसे सबक सिखाना ही होगा। देख, मैं तो जीवन भर सहती रही, उसके बदले में मुझे कोई सराहना नहीं मिली। गलत को बर्दाश्त करना कोई समझदारी नहीं होती, गलत के खिलाफ आवाज उठानी ही चाहिए। तो आगे बढ़, मैं तेरे साथ हूँ। इसे अपनी कमाई का घमंड हो गया है ना, इससे ऐसा लगता है कि अगर ये तेरे हाथों में पैसे नहीं देगा तो तू एक एक रुपए के लिए मोहताज हो जाएगी। लेकिन तुझे भी खुद को साबित करना है। छोटी बड़ी जैसे भी नौकरी मिले तो घर से बाहर निकलकर नौकरी कर, चार पैसे कमा और आत्मसम्मान के साथ अपना जीवन बिता।
जीवन भर पति के आगे पीछे घूमने से तुझे कोई बहादुरी का मेडल नहीं मिलने वाला।
लेकिन माँ, उन्होंने मुझे नौकरी ना करने की हिदायत दे रखी है।
बेटा, ये विकी नहीं, उसका अहम बोल रहा है, और उसके अहम को तू जितना तुष्ट करेगी वो उतना ही तुझ पर हावी होगा।
सास मंजू की बात सुनकर ईशा घर से बाहर जाकर नौकरी ढूंढ लेती है। अगले दिन ऑफिस से आने के बाद,
ईशा, चाय बना दो जरा, और हाँ, आज खाने में कुछ स्पेशल बनाना।
बेटा, बहू तो घर पर नहीं है, चाय मैं बना देती हूँ।
अरे, उसे पता नहीं मेरे ऑफिस से आने का समय हो रहा है, फिर इस समय बाहर घूमने का क्या मतलब है?
बहू घूमने नहीं, काम पर गई है।
मतलब?
मतलब बहू ने नौकरी ढूंढ ली है, अच्छी तनख्वाह मिल रही है। वो तो मना कर रही थी, लेकिन मैंने ही कहा कि औरत को आत्मनिर्भर होना चाहिए। मेरे कहने पर उसने नौकरी ज्वाइन कर ली है बेटा।
माँ अब क्यों उसे सर पर चढ़ा रही है? और मैंने साफ साफ कहा था कि मुझे नौकरी करने वाली पत्नी नहीं चाहिए। मुझसे पूछे बिना उसने जॉब की कैसे?
पत्नी का पैसा कमाना तुझे पसंद नहीं और अपनी कमाई उसके हाथ में रखना तेरी शान के खिलाफ है। मतलब तू बस ये चाहता है कि पत्नी सारी जिंदगी तेरे सामने हाथ फैलाकर खड़ी रहे। ये कैसा अहम है बेटा? क्या तू सच में मेरा वही बेटा है जो अपनी माँ की हर तकलीफ दुख महसूस करता था?
बात को घुमाओ मत माँ, सच बात तो यह है ना कि उसने मेरी बात काटी है। अरे ऐसी कौन सी जरूरत है उसकी जो मैं पूरी नहीं कर पा रहा हूँ?
विक्की बेटा, तुझे याद है जब तू छोटा था ना, तो अक्सर मुझसे कभी आइसक्रीम खाने की तो कभी बर्फ का गोला खाने की जिद किया करता था। जब वो आइसक्रीम वाला हमारे घर के बाहर आकर टन टन करके घंटे बजाता था तो तू दौड़कर मेरे पास आता और कहता, माँ माँ दो रुपये दे दो ना, मुझे गोला खाना है। तुझे याद है तब मैं क्या जवाब देती थी?
आज इतनी पुरानी बातें याद करने का क्या मतलब है माँ?
बताना बेटा, तुझे तो याद होगा ना, जब मोहल्ले की सब औरतें चूड़ी वाले के पास बैठकर अपनी पसंद की चूड़ियां पहना करती थी, तो तू भी मुझसे कहता था, माँ जाओ ना, तुम भी हरी हरी चूड़ियां पहन कर आओ। तो मैं क्या जवाब देती थी, तुझे याद है?
मुझे सब याद है माँ। आप हमेशा यही कहती थी कि मेरे पास खुले पैसे नहीं है, पाँच सौ का नोट है।
<laughs> बहुत अच्छा बेटा, तब तो तुझे यह भी जरूर याद होगा कि मैं हमेशा एक जैसा बहाना क्यों बनाती थी।
मुझे पता है माँ, तुम्हारे पास कोई पाँच सौ का नोट कभी था ही नहीं। तुम बस मेरा मन रखने के लिए कहा करती थी कि पाँच सौ का खुला नहीं है।
बेटा, तुम्हारे पापा एक सरकारी अफसर थे, समाज में बड़ा मान सम्मान था उनका, और हमारे घर में पैसों की ऐसी कोई कमी भी नहीं थी। लेकिन फिर भी ये तुम्हारे पापा की जिद थी कि वो औरत के हाथ में पैसा नहीं देंगे, मुझे अपने घर की कमान नहीं सौंपेंगे, इसलिए उन्होंने जिंदगी भर मेरे हाथ में कभी पैसे नहीं रखे। छोड़ो ना माँ, जो बीत गया सो बीत गया। इसलिए तो मैं अब आपको हर महीने पैसे देता हूँ ना, ताकि आप अपनी सारी इच्छाएं पूरी कर सको। बेटा, अब साठ साल की उम्र में ना तो मेरी श्रृंगार करने की उम्र रही है और ना ही हरी हरी चूड़ियाँ पहनने की। उम्र के साथ इच्छाएं भी दम तोड़ देती है बेटा। समय बीत जाने के बाद उन चीज़ों का कोई अर्थ नहीं रह जाता। आज तू मेरे सामने दौलत का ढेर भी लगा दे तो मेरी जवानी तो वापस नहीं ला सकता ना। ना ही आज तू सड़क के किनारे रुक कर बर्फ का गोला खा सकेगा। भूख लगने पर ही भोजन किया जाता है, भरे पेट सामने रखे भोजन का कोई अर्थ नहीं बचता। आज बहू की उम्र है तो उसके पास पैसा नहीं है, कल अगर उसका बेटा दौलत का ढेर भी लगा दे तो उसकी बीती उम्र तो लौट कर नहीं आएगी ना। आपकी बात अलग है माँ, आप में और उसमें बहुत फर्क है। आजकल की लड़कियों को अभी आप जानती नहीं हो, इन्हें जरा छूट दो तो ये सर पर बैठ जाती हैं। हाँ बेटा, फर्क तो है। पहला फर्क तो यही है कि मैं तेरी माँ हूँ और वो तेरी बीवी। बीवियां तो हमेशा पति के लिए बाहर से आई हुई औरत होती है, जिससे वो चाहते हैं कि वो कर्तव्य तो सारे निभाए लेकिन अधिकार ना जमाए। और दूसरा फर्क यह है बेटा कि वो मेरी तरह पैसे पैसे के लिए मोहताज होकर इस चार दीवारी में अपनी जिंदगी नहीं बिताएगी। वो एक पढ़ी लिखी इंडिपेंडेंट लड़की है। जैसे वो छह महीने पहले नौकरी कर रही थी वैसे ही आज भी कर सकती है। तेरे लिए उसने अपनी जॉब छोड़ी और हाउसवाइफ बनने को तैयार हो गई। और तूने क्या किया उसके लिए? तूने यही वादे किए थे ना उससे कि उसे कमाने की कोई जरूरत नहीं है, तेरी कमाई इस घर को चलाने के लिए काफी है। लेकिन बेटा क्या फायदा ऐसी कमाई का कि तू अपनी पत्नी के हाथ में कुछ रुपए रखकर ये भी ना कह सके ये तुम्हारा जेब खर्च है, अपने पास रखो, जहां मन करे वहां खर्च करो। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है माँ। अब मैं आपको फिर से आपका विक्की बनकर दिखाऊंगा और आपकी बहू को भी उसके सारे अधिकार दूंगा।
विक्की को अपनी गलती का एहसास हो गया था। उस दिन के बाद विक्की ने कभी भी अपनी पत्नी को नौकरी करने के लिए रोका नहीं और पाई पाई का हिसाब रखना भी बंद कर दिया।